हेलो दोस्तों, इग्नू की तरफ से एक नोटिफिकेशन इशू हुआ है जिसमें वो रिक्रूटमेंट कर रहे हैं junior assistant पोस्ट के लिए, या आप इसको टाइपिस्ट भी कह सकते हैं। सो, उसी के बारे में हम आज डिटेल में देखेंगे। सो let's start. और यहाँ पे बताया गया है कि ऑनलाइन सबमिशन और एप्लीकेशन फॉर्म, तो ये एप्लीकेशन फॉर्म जो हो रहे हैं इनकी सबमिशन डेट स्टार्ट जो हो रही है अप्लाई करने के लिए ये है 22 मार्च 2023 से, और Last date इसकी होगी 20/4/2023। उसी के साथ साथ यहाँ बताया हुआ है कि फ़ी स्ट्रक्चर क्या रहेगा। जो अनरिजर्व्ड ओपन मेरिट वाले या ओबीसी और ईडब्ल्यूएस वाले हैं हज़ार रुपये उनको देने पड़ेंगे। बाकी कैटेगरीज या ही जो फीमेल वाले हैं कैंडिडेट्स उनको सिक्स हंड्रेड देने पड़ेंगे, ठीक है। उसी के साथ साथ यहाँ बताया गया हुआ है जैसे ही बीस चार को यहाँ पे इसकी Last date होती है, करेक्शन के लिए यहाँ दो दिन दिए जाएंगे, इक्कीस से लेकर बाईस तक, चार दो हज़ार तेईस तक। तो अगर कोई भी आपके जो एप्लीकेशन फॉर्म है उसमें कोई भी करेक्शन हुई है तो आप इन दोनों डेट के अंदर अंदर वो करेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ बताया गया है कि डेट ऑफ एग्जामिनेशन ड्यूरेशन, ये आपको टाइम के साथ साथ जो वेबसाइट है यहाँ पे वेबसाइट दी हुई है recruitment dot N T A dot N I C dot in, इसी के साथ साथ टच में रहना पड़ेगा और वहीं आपको ये सारी जो नोटिफिकेशन है उसके बारे में वहाँ बताया जाएगा कि कहाँ पे आपका एग्ज़ाम होगा, कब आपका स्किल होगा, सेंटर वगैरह, एडमिट कार्ड के बारे में इसी वेबसाइट में आपको बताया जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट हम देख लेते हैं। और इसी के साथ यहाँ पे बताया हुआ है कि पोस्ट है हमारी junior assistant कम टाइपिस्ट और इसका पे बैंड बताया है उन्नीस नौ सौ से तिरसठ दो सौ, ठीक है। और एज लिमिट यहाँ बताई है अठारह से लेकर सत्ताईस साल तक, ठीक है। तो ये बताई है एज ओपन मेरिट जो कैंडिडेट होंगे उनके लिए। अब यहाँ पे वैकेंसी का ब्रेकअप भी बताया हुआ है, जैसे ओपन मेरिट के लिए 83, एस सी एस टी के लिए 29, 12, इसी तरह से 200 ओवरऑल वैकेंसी जो है वो इन्होंने बताई यहाँ मेंशन की है, ठीक है। उसी के साथ साथ यहाँ पे Qualification के बारे में बताया हुआ है कि टेन प्लस टू आपकी स्पीड होनी चाहिए और उसी के साथ साथ स्किल में आपकी जो स्पीड है वो 40 वर्ड पर मिनट होनी चाहिए इंग्लिश के लिए और 35 वर्ड पर मिनट होनी चाहिए आपकी हिंदी के लिए, ठीक है। 40 आपकी होनी चाहिए इंग्लिश के लिए और 35 आपकी होनी चाहिए हिंदी के लिए, ठीक है। ये आपका स्किल टेस्ट का क्राइटेरिया रहेगा और ये सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर की होगी, इसके आपको मार्क्स ऐड नहीं होंगे, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट हम देख लेते हैं। और यहाँ पे इन्होंने एज रिलैक्सेशन के लिए बताया हुआ है कि कट ऑफ डेट जो रहेगी आपकी एज को कैलकुलेट करने के लिए वो रहेगी इकतीस तीन दो हज़ार तेईस को, और अगर आप ओपन के लिए हैं तो आपकी एज सत्ताईस ही रहेगी। एस सी के एस सी एस टी के लिए तो आपको एज रिलैक्सेशन मिलेगी पाँच साल, ओ बी सी के लिए तीन साल। उसी तरह से ये ब्रेकअप यहाँ पे दिया हुआ है कि आपको क्या क्या रिलैक्सेशन, किस कैटेगरी के लिए क्या क्या रिलैक्सेशन आपको परमिसिबल है, ठीक है, वो आप देख लेंगे। उसके बाद नेक्स्ट हम देख लेते हैं।
और यहाँ पे उन्होंने बताया हुआ कि एग्ज़ाम का क्या क्राइटेरिया रहेगा। ये तो ये totally computer based CBT mode का ये टेस्ट रहेगा, बाईलिंगुअल यानी कि दोनों लैंग्वेजेस हिंदी और इंग्लिश दोनों में रहेगा और ये इसको कंडक्ट करेगी नेशनल टेस्टिंग एजेंसी एनटीए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे बताया हुआ है, नेक्स्ट यहाँ बताया हुआ है कि जो आपके कैंडिडेट सेलेक्ट होंगे वो रहेंगे वन इस टू टेन की रेशो में, ठीक है। सॉरी, ये रहेंगे आपकी जो वैकेंसीज दी हुई, नंबर ऑफ़ वैकेंसीज, यानी कि टू हंड्रेड आपकी वैकेंसीज हैं, इसको मल्टीप्लाई कर लो टेन से, यानी कि टू थाउजेंड स्टूडेंट यहाँ पे जो है वो नेक्स्ट जो स्टेज होगी स्किल टेस्ट के लिए क्वालिफाई करेंगे, ठीक है। उसके बाद ये कह रहे हैं कि यहाँ पे उन्होंने बताया हुआ है कि किस सेक्शन में आपके कितने मार्क्स होंगे और कितना आपको टाइम दिया जाएगा। तो ये टोटल यहाँ पे बताया है उन्होंने, यानी कि जनरल अवेयरनेस के लिए तीस क्वेश्चन होंगे, तीस मार्क्स भी सेम ही बताए हुए हैं। रीजनिंग के लिए भी आपके तीस क्वेश्चन होंगे, मैथमेटिक्स तीस, और इसी तरह आप देख लेंगे कि किस किस सेक्शन के लिए आपको कितने कितने नंबर हैं। तो ये बताया हुआ है कि डेढ़ सौ मार्क्स का आपका जो है वो यहाँ पे टेस्ट लिया जाएगा। उसके बाद ये हो, ये तो हुआ हमारा टायर वन के लिए। टायर टू के लिए ये कह रहे हैं कि आपको टायर टू में आपका स्किल टेस्ट लिया जाएगा, यानी कि टाइपिंग टेस्ट लिया जाएगा, ठीक है। हिंदी और इंग्लिश दोनों में होगा, दोनों आप अपनी जो टाइपिंग है वो चूज़ कर सकते हैं, या हिंदी में टाइप करेंगे, इंग्लिश में टाइप करेंगे, और ये क्वालिफाइंग नेचर का होगा, इसमें सिर्फ आपको ये क्वालिफाई करना होगा, इसके कोई नंबर जो है वो ऐड ऑन नहीं होंगे। उसी के साथ साथ यहाँ पे सिलेबस मेंशन किया हुआ है कि मैं मैथ जैसे मैथमेटिक्स में कितना आएगा, साइंस में कितना आएगा, ठीक है, जीके में कितना आएगा, रीजनिंग में कितना आएगा। तो ये सब आप, मैं आपको इसकी पीडीएफ प्रोवाइड कर दूंगा नीचे कमेंट सेक्शन में, तो आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट हम देख लेते हैं, यहाँ सेंटर भी आपको बताया हुआ है कि कौन कौन सी सिटीज़ के लिए। तो यहाँ ऑलमोस्ट हर सिटी यहाँ पे दी हुई है जहाँ पे आपका सेंटर बनेगा। तो जो जे एंड के वाले कैंडिडेट्स हैं उनको जम्मू में उनका सेंटर यहाँ अवेलेबल है, श्रीनगर वालों को भी यहाँ जम्मू में ही आकर पेपर देना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट हम देख लेते हैं कि पेमेंट ऑफ एग्ज़ाम फ़ी, तो पेमेंट आपको कैसे करनी है, ये कुछ मोड दिए हैं, नेट बैंकिंग, डेबिट कार्ड से, क्रेडिट कार्ड से, यूपीआई से भी आप जो है वो फ़ी पे कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें थी मैंने आपके साथ डिस्कस कर ली हैं। तो ये एक फॉर्मेट उन्होंने दिया हुआ है रेप्लिका, यानी कि same to same application form जैसे आप फिल करेंगे उसी तरह यहाँ एक आपको फॉर्मेट दिया हुआ है, तो वो आप चेक कर सकते हैं। मैं आपको पीडीएफ प्रोवाइड करवा दूँगा। तो इसी तरह से आपको जो है वो अपनी फॉर्म फिलअप करना है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अगर पसंद आई हो तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। Thank you and have a nice day.